सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। 28 अक्टूबर 2023 को जो पेट का सेकेंड शिफ्ट का पेपर हुआ था उसका हम आपको Exam Review देने जा रहे हैं। क्वेश्चन के हम आपको आंसर बताएंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे और उनके आंसर आप जो जिनका 29 में था उनको देख सकते हैं और साथ ही अपने आंसर्स आप मैच कर सकते हैं। विद्यार्थियों, पेपर का लेवल बहुत ही टफ था, निराशा हुई हमको और साथ ही परीक्षार्थियों को भी निराशा हुई होगी क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चन आए थे जो उस लेवल के नहीं थे, पेट के लेवल के नहीं थे। लेकिन फिर भी आप आगे बढ़ें। अब कठिन है पेपर तो सबके लिए कठिन है, क्या किया जाए। अब पेपर सेटर हैं, उनके माइंडसेट में क्या है वो तो वही बता सकते हैं। चलिए हम क्वेश्चन देखेंगे और साथ ही हम आपको बता दें, हम 1 नवंबर से RO ARO के बैचेस शुरू हो रहे हैं, उनको ज़रूर देखिएगा हमारे चैनल पे, आपको ज़रूर हेल्प, हेल्प मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन हम आपको बताते हैं, आंसर्स बताते हैं, राइट आंसर है। हमने प्रयास कराया क्या है कि आपको अधिकतर सभी प्रश्नों के हम सही उत्तर बताएं, फिर भी 2-3 क्वेश्चन है जो हम फंस रहे हैं, हम स्टार लगा देंगे। चलिए देखते हैं, डीआई बाद में करेंगे। तो देखिए सेकंड शिफ्ट में उन 28 अक्टूबर को क्वेश्चन आया था, स्वतंत्र भारत में उत्खनन किया गया पहला हड़प्पा स्थल निम्नलिखित में से कौन सा था? तो पहला वो था आपका रोपड़, बी ऑप्शन होगा रोपड़ आपका, ठीक है। समुद्रगुप्त की प्रशस्ति संस्कृत में एक कविता के रूप में किस कवि द्वारा रचित थी जिसे इलाहाबाद में अशोक स्तंभ पर अंकित किया गया था? इसका, इसमें क्या होगा? इसमें आपका राइट आंसर होगा हरिषेण, सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है खिज्र खां दिल्ली का शासक था। ये क्वेश्चन सरल आया था, ऐसे क्वेश्चन ठीक था, ये लेवल इसका ठीक था। कुछ क्वेश्चन हैं उनका सैयद वंश का, इस इजी है, बल्कि इजी, इजी कहेंगे इसको आप। खिज्र खां सैयद वंश का शासक था। नेक्स्ट है कोलकाता स्थित फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? ये हुई थी ए, आपका ए, ए नंबर ऑप्शन इसमें सही है, ठीक है। प्रयास हमारा ये विद्यार्थियों, सही आपको आंसर बताएं, फिर भी कुछ जो है डाउट वाले वो हमको स्टार लगा देंगे। अगला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की निम्नलिखित घटनाओं को उनके घटित होने के वर्ष में मिलाएं। घटित होने की बत-, अब देखिए इसमें जैसे ये है, गांधी जी ने लंगोटी पहनना कब शुरू किया, ये गुस्सा भी आती है ऐसे प्रश्न को और हंसी भी आती है। तो अब इसमें इस, ये प्रश्न लिया गया है, गांधी जी ने कब, इस, इनको वर्ष से मैच करना है, तो इसमें आपका देखिए सी ऑप्शन होगा, सी। पहले का डी है, पहले का है डी और दूसरे का है सी और तीसरे का है ए, 1921 में। और अहमदाबाद में मिल मजदूरों की हड़ताल है चौ-, चौथे का बी 1918 में। महावीर और उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में प्रसारित हो रही थी, उन्हें लगभग 1500 ईसा पूर्व पहले लिखा गया था। वर्तमान में किस स्थान पर उपलब्ध है? ये उपलब्ध है वल्लभी गुजरात पे, सी ऑप्शन वल्लभी गुजरात में उपलब्ध है।
नेक्स्ट है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा पारित सबसे लंबा अधिनियम था। मूल रूप से पारित अधिनियम बहुत लंबा होने के कारण दो अलग अलग अधिनियमों में विभाजित हो गया था, अर्थात भारत सरकार का अधिनियम 1935 और दूसरा कौन सा था? दूसरा ये था आपका ए नंबर, वर्मा सरकार अधिनियम 1935, दो भागों में दूसरा भाग ये है। बंगाल के विभाजन ने पूरे देश में लोगों को क्रोधित कर दिया था, ठीक है। तो, तो और डेल्टा, आंध्र डेल्टा के क्षेत्र में स्वदेशी आंदोलन हुआ था। इसे निम्नलिखित में से किस नाम से जानते हैं? इसको नाम से जाना जाता है, सी है आपका वंदे मातरम आंदोलन, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है वर्ष 1922 में असहयोग आंदोलन को निलंबित करने के लिए गांधी जी को अहमदाबाद में गिरफ्तार कर लिया गया था और कितने वर्षों के सजा कारावास की सजा सुनाई गई थी? तो ये उनको दी गई थी छः माह, सही है बी ऑप्शन छः माह। डिटेल में नहीं बताएंगे, केवल आंसर बताएंगे आपको। मिट्टी के कणों को चट्टानों की दरारों के बीच का सारा स्थान पानी भरा जाता है, इस परत को ऊपरी सतह कहलाती है। इसको स्टार लगा देते हैं, इसमें क्वेश्चन के डाउट वाला है, ठीक है। तेरह जून उन्नीस सौ तैंतालीस को सुभाष चंद्र बोस निम्नलिखित में किसके निमंत्रण पर पूर्वी एशिया आए थे? ये आए थे रास बिहारी बोस के नियंत्रण निमंत्रण पर आए थे, ठीक है। डी ऑप्शन रास बिहारी बोस। हिमालय का कौन सा भाग नदियों द्वारा लाई गई असंगठित तलछट से बना है? तो ये है आपका, इसको कहते हैं हम, इसमें भी हमको डबल आंसर मिल रहा था, डाउट वाला है, हम स्टार लगा देते हैं, ठीक है। इसे कोई आंसर हम आपको बात बताएंगे। निम्न में किसे भूरा ब्राउन कोयला भी कहा जाता है? गलत बताना नहीं चाहते आपको, भूरा ब्राउन कोयला है लिग्नाइट, ठीक। जिनके आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट पता है, प्रयास यही कर रहे हैं। लिग्नाइट, भूरा ब्राउन कोयला लिग्नाइट है। अगला है अल नीनो एक जटिल मौसमी प्रणाली है जो तीन से सात साल में एक बार दिखाई देती है। यहाँ अल नीनो शब्द का क्या अर्थ है? तो अल नीनो का मतलब है क्या? बाल मसीह, चाइल्ड क्राइस्ट। किस रेगिस्तान में 250 मीटर तक ऊंचे बड़े रेत के टीले हैं और पृथ्वी पर रेतीली रेगिस्तान सबसे बड़ा सन्निहित क्षेत्र है? तो यह है आपका सी नंबर, आटाकामा रेगिस्तान की बात की जा रही है। सी नंबर आटाकामा रेगिस्तान। भारत में एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया था? यह आपका ए, कांडला गुजरात में, कांडला गुजरात में। तो आपका होगा क्या? Kandla Gujarat, option number A आएगा।
है। पंचवर्षीय योजनाओं के किस संस्करण का उद्देश्य खाद्यान्न में तेजी लाना, रोजगार के अवसर बढ़ाना और खाद्य कार्य और उत्पादकता पर ध्यान करते केंद्रित करते हुए उत्पादकता बढ़ाना था और बहुत ही सफल रहा। तो ये किस पंचवर्षीय योजना का? ये सातवीं का है। बी ऑप्शन जो सातवीं पंचवर्षीय योजना का है। कौन आर्थिक नियोजक के जनक थे? आर्थिक नियोजक के जनक पूछे गए हैं, कौन थे? तो इसमें आपका होगा इकोनॉमी प्लानिंग में होगा आपका सी, विश्वेश्वरैया, सी ऑप्शन हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। अपने पहले चरण के दौरान ऑपरेशन फ्लड ने भारत के 18 प्रमुख दुग्ध शेडों को भारत के 4 प्रमुख महानगरीय शहरों में उपभोक्ताओं के साथ जोड़ा। इनमें कौन सा शहर इस ऑपरेशन का हिस्सा नहीं था? यह आपका ए, बेंगलुरु नहीं था हिस्सा, ए बेंगलुरु हिस्सा नहीं था, ए ऑप्शन। ये देखिए जैसे ये क्वेश्चन आया हुआ है, अब इस क्वेश्चन का क्या औचित्य है, लेकिन अब देने पेपर तो कुछ भी दे सकते हैं। तो अब कहाँ से पूछा गया प्रश्न आप ये देख लीजिए। समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976 के किस चैप्टर में पुरुष और महिला श्रमिकों को समान दरों पर पारिश्रमिक का भुगतान और अन्य मामले शामिल हैं? अध्याय का नाम पूछ लिया गया है, तो ये आपका ऑप्शन डी है, अध्याय डी। तो शायद ही किसी का सही हो, हाँ, इतना टफ कहाँ, तो डी है, अध्याय सेकेंड से लिया गया। जीएसटी का कौन सा प्रमुख विशेषता क्रेडिट के निर्बाध प्रवाह की अनुमति देती है और अंतिम उपभोक्ता पर कर के बोझ को कम करती है? ये होगा इनपुट क्रेडिट कर, इसको कहते हैं इनपुट क्रेडिट कर। निम्नलिखित में किस मामले पर अकेले केंद्रीय विधानमंडल के पास कानून बनाने की शक्ति है जिसे अवशिष्ट शक्तियों के रूप में जाना जाता है? इसका हो जाएगा सी, साइबर कानून। क्या बोलेंगे? सी, साइबर कानून। अब ये क्वेश्चन जैसे अच्छा आया है। स्वतंत्र भारत के प्रथम स्टेटिक डेटा है, प्रथम चुनाव आयुक्त थे। अपने स्टेटिक डेटा के चैप्टर में हमने बताया भी था, सुकुमार सेन, ए नंबर है। तो क्वेश्चन इजी है। किसी चालक का प्रतिरोध में से किस कारक पर निर्भर नहीं करता है? चालक की आर्द्रता पर निर्भर नहीं करता है, बी नंबर ऑप्शन है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह शामिल है कि राज्यपाल विधानसभा को संबोधित कर सकते हैं, राज्यपाल सदन को संदेश भेज सकते हैं? अनुच्छेद पूछा गया था, तो ये हो जाएगा 176, ऑप्शन नंबर ए सही है, 176, 176 अनुच्छेद। कौन सा जिला और अधीनस्थ न्यायालय और उच्च न्यायालयों के आदेश, निर्णय और मामलों के वितरण का एक व्यापक डेटाबेस प्रदान करता है? यह हो जाएगा बी, राष्ट्रीय न्यायिक डेटा ग्रिड। ठीक, बी ऑप्शन जो है आपका ये सही हो जाएगा।
किस जानवर में अच्छी तरह से विकसित जल संवहन संवहनी तंत्र होता है? किस जानवर में होता है? तो ये होता है आपका स्टार फिश में। स्टार, ये भी क्वेश्चन है, है? अंदर के क्वेश्चन स्टार फिश में होता है, विकसित जल संवहनी तंत्र होता है। चलिए कुछ मैथ के क्वेश्चन हैं, हम इसमें आंसर ही बताएंगे आपको केवल। निम्नलिखित का योग ज्ञात करना था, योग कितना आएगा 48 में? 48 में आपका आएगा ऑप्शन नंबर आएगा डी, ये है आपका ऑप्शन नंबर डी है। एक्स के किस मान के लिए कथन सही है? 49 में, 49 में आपका ऑप्शन आएगा सी, 63। नेक्स्ट है सरलीकरण का क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन का है, इसमें आपका आंसर आएगा 288, ए नंबर ऑप्शन 288। ठीक। नेक्स्ट है कच्चे आम में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तीन क्वेश्चन हम स्किप कर रहे हैं, ये कच्चे आम में, इसको हम बाद में बता देंगे। निम्नलिखित किस उपकरण का प्रयोग भूमिगत जल दबाव को मापने और जल गुणवत्ता परीक्षण के लिए पानी को नमूना लेने के लिए किया जाता है? और मानव मस्तिष्क में दो न्यूरॉन्स के बीच का अंतर निम्नलिखित में किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, ये तीन हम स्किप कर रहे हैं, आप इसको देखिएगा, सर्च करके हम बताएंगे आपको। अगला है आपका नेक्स्ट है आपका रीजनिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है। रीजनिंग का इसमें क्या है, गीता की राय में उसका वजन 55 किलोग्राम से अधिक है, 62 किलोग्राम के समय की, तो ये गीता की राय, उसकी माँ की राय और उसकी भाइयों का राय पूछी गई है। इसमें यदि वे सभी अपने अनुमान में सही हैं तो गीता के विभिन्न संभावनी वजनी वजनों का औसत क्या है? तो गीता का संभावनित वजन बताना है। इसमें आप देखिए, इसमें होगा 65 अब करेंगे तो इसमें आपका ए नंबर ऑप्शन आएगा। ये अगर आपका आया है तो सही है। ठीक। नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन का आया है क्वेश्चन। सिंप्लीफिकेशन में आपका आएगा ए नंबर पॉइंट आठ आएगा, ठीक है, ए नंबर में पॉइंट आठ। हाथ को हाथ कुछ हिंदी है, पांच क्वेश्चन हिंदी देखेंगे, पांच इंग्लिश के। हाथ को हाथ ना सूझना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? इतना था, इतना वहाँ अंधेरा था कि हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा था, कुछ कुछ समझ में नहीं आ रहा था, कुछ हाथ से भी हम कुछ महसूस नहीं कर पा रहे थे। बहुत घना अंधेरा होना, हम्म, हो सकता है कुछ लोगों ने बहुत काम ना सूझना लिख दिया हो, कुछ काम ना सूझना। राइट, इसका जो आंसर होगा वो होगा बहुत घना अंधेरा होना। पितृ इच्छा योग से कौन सा शब्द बनेगा? पितृ इच्छा, इससे बनेगा बी नंबर, पितृ इच्छा, बी नंबर ऑप्शन।
तरंगणी अगला है पर्यायवाची, तो इजी है। तरंगणी शब्द के पर्यायवाची कौन से होंगे? सरिता, इसमें होगा सी होगा ऑप्शन, सरिता तटनी निगमा सी। वाक्यांश के लिए कौन सा शब्द सही नहीं है? पूर्णिमा की रात को कुहू कहते हैं, ये सही नहीं है, ए नंबर ऑप्शन। बाकी ऊसर, पिनाक और गिरने से कुछ ध्वंसावशेष, ए नंबर ऑप्शन आपका सही होगा इसमें, जो पूर्णिमा की रात कुहू को कुहू नहीं कहते। चलिए और हिंदी देखें। निम्नलिखित में से कौन सा रचनाकार और उसकी रचना के विषय में कौन सा युग्म गलत है बताया गया है। गलत कौन सा है? देखिए ए नंबर गलत है, ए, बाकी सही है, ए नंबर ऑप्शन गलत है। इंग्लिश के पांच क्वेश्चन देते हैं। Person who has obsessive wish to steal, जो चुराने का मन करता है, जिसका चोरी की प्रवृत्ति को क्या कहते हैं? क्लेप्टोमानिया कहते हैं, ए नंबर है, क्लेप्टोमानिया कहते हैं। बिब्लियोमैनिक मतलब जो पुस्तक प्रेमी है, पुस्तकों की की ओर चाहता है, तो आपका ए होगा, क्लेप्टोमानिक ए ऑप्शन हो जाएगा। इसमें आपका हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। और है अगला है 62 में वीरा विराट प्लेस क्रिकेट, विलास क्रिकेट खेलता है किसके? फुटबॉल के अतिरिक्त, बी नंबर, बी बिसाइड्स अतिरिक्त, बी भरेंगे बिसाइड्स। और इसमें करेक्ट लगाना है, आर्टिकल लगाना है तो दाल होगा द प्रेसिडेंट, और किसी पद के पहले दा लिखते हैं तो द आएगा, the president of United State लिखेंगे। अगला इंग्लिश के पोर्शन में आया हुआ है आपका पैसेज है। नेक्स्ट इंग्लिश के आपका पैसेज दिया हुआ है, पैसेज छांट के लिखना है आपको। What is the centre of national emblem, मैं छांट के बतला बताना है सही, पूरा पैसेज नहीं पढ़ेंगे, आंसर बता रहे हैं आपको। तो इसमें होगा आपका ए, अगर आपने ए लगाया है तो सही है। धर्म चक्र, इसको तो बिना पढ़े ही लगा सकते हैं। सेंटर ऑफ नेशनल एम्बलेम, राष्ट्रीय प्रतीक का केंद्र क्या है? धर्म चक्र है। Which of the following animal is not included national emblem, national कौन सा जानवर राष्ट्रीय प्रतीक में शामिल नहीं है? देखिए बुल, बुल शामिल नहीं है, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा आपका। ना, अगला देखते हैं। अगला आपका फिर दिया हुआ है रीजनिंग क्वेश्चन है, ठीक है। चेन्नई जयपुर से बड़ा है, सूरत कोलकाता से बड़ा है, रायपुर जोध जयपुर जितना बड़ा नहीं है लेकिन सूरत से बड़ा है, कोलकाता सूरत से इतना बड़ा नहीं। सबसे सबसे छोटा कौन सा है ये बताना है, तो सबसे छोटा है आपका बी कोलकाता, बी अगर आपने लिखा है सही है। दस बज के पच्चीस बजे घड़ियों की सुई के बीच प्रतिवर्ती कोण होता है, कितना होता है? होता है ए, ए ऑप्शन आएगा, ठीक है।
कौन सा इसमें ऑड है, ऑड वन आउट चुनना था आपको, तो इसमें अलग हो जाएगा आपका डी, एक सौ इकसठ, दो सौ सात, दो सौ निन्यानबे, ये डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं। चलिए, पंद्रह बच्चे की एक पंक्ति में उत्तर दिशा की ओर मुख करके खड़े हैं। सौरभ राधा के निकटतम बाईं ओर है, बाएं छोर से आठवें स्थान पर है। तो कौन सा कथन सत्य नहीं है इसमें बताना है। जब इसको लाभ लगाएंगे तो इसमें आएगा बी, विमल बाएं छोर से तेरहवें स्थान पर है। विमल बाएं छोर से तेरहवें स्थान है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। चलिए और देखते हैं, कथन है और उसका कारण है। इसमें क्या है, कथन क्या है, मौसम विभाग ने एक बयान जारी कर देश के कई हिस्सों में मानसून के दौरान कम बारिश होने का जिक्र किया है, ये कथन है। और दूसरा नंबर फर्स्ट वन फर्स्ट है, सेकंड कथन क्या है, सरकार के ने संशोधन अनुमानित जीडीपी वृद्धि दर को पहले के अनुमान के स्तर से कम कर दिया है। तो बताना है इसमें कथन और कारण का संबंध क्या है, इसमें हो जाएगा आपका ए, कथन फर्स्ट कारण है और कथन सेकंड इसका प्रभाव है। ठीक है, मानसून की दशा को देखते हुए सरकार ने जी जीडीपी वृद्धि के दर को पहले के स्तर से कम कर दिया है। ठीक है, तो पहले का रिजल्ट दूसरा है, इसका मतलब ऑप्शन ए हो जाएगा आपका, सही है ये ऑप्शन। हाल ही में राष्ट्रपति करंट के देखते हैं, द्रौपदी मुर्मू ने राजघाट के निकट किस स्थान पर महात्मा गांधी की प्रतिभा का प्रतिमा का अनावरण किया है? ये किया है बी, गांधी बाग में हुआ है। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2000 में यूपीआई पर क्रेडिट लाइन का अनावरण किया है? तो ये हो जाएगा आपका current affair question B, Mumbai. हाल ही में भारतीय शिक्षा समागम का आयोजन भारत सरकार ने किस मंत्रालय द्वारा किया गया था? यह है डी ऑप्शन, शिक्षा मंत्रालय और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में जनता की वास्तविक समय में बाढ़ का पूर्वानुमान प्रदान करने के लिए एक mobile application flood watch launch किया है? तो ये लिया ये है आपका कुशविंदर वोहरा, बी ऑप्शन आपका है, 74 का बी है। हाल ही में सीमा सड़क संगठन ने पूर्वी लद्दाख के करीब दुनिया का सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण किया। वर्तमान में बस की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क कौन सी है? तो वो है आपका डी है, उमलिंगा दर्रा। सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क है उमलिंगा दर्रा।
करंट अफेयर के क्वेश्चन आए थे, इनमें किस संगठन ने हाल में एकलव्य एक अनुसंधान संबद्ध कार्यक्रम लॉन्च किया था? देख रहे हैं करंट अफेयर भी टफ आई है। ये है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली, बहुत डीप में है। एकलव्य एक संस्थान संबद्ध कार्यक्रम लॉन्च किया है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी ने। ललितपुर नेपाल में आयोजित काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव में यशस्वी सम्मान प्राप्त हुआ है किसको? ये प्राप्त हुआ है बी माधव प्रसाद पोखरेल को, बी ऑप्शन। उस दिन का नाम बताएं जो भारत में स्कूल कॉलेजों में छात्रों के बीच बचत की आदत को बढ़ावा देने के लिए 15 सितंबर को मनाया जाता है। संचायिका दिवस मनाया जाता है स्कूलों में 15 सितंबर को। हाल ही में ब्रिक्स का नया सदस्य नहीं बना है, कौन नहीं बना है? क्यूबा नहीं बना है, C number option. Bank of Israel हाल ही में आईसीसीआर में शामिल हुआ। आईसीसीआर का पूर्ण रूप क्या है? ये आपका है D option, International Committee on Credit Reporting, ICCR, International Committee on Credit Reporting. Saudi Arab साम्राज्य में किस स्थान पर दक्षिण पूर्व एशिया में मैत्री और सहयोग की संधि टीएसी में शामिल होने के दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए हैं? ये आपका सी ऑप्शन है, जकर जकार्ता इंडोनेशिया में। सी नंबर है जकार्ता इंडोनेशिया में टीएसी में शामिल होने के दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए हैं। पेट्रोलियम निर्यातक निर्यातक देशों के संगठन ओपेक की स्थापना के लिए सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बगदाद में, डी ऑप्शन। ओपेक की स्थापना के लिए सम्मेलन हुआ था बगदाद में। देख रहे हैं क्वेश्चन डीप में कितना, सम्मेलन कहाँ हुआ। भारत के पहले नियोजित आधुनिक शहर की आधार आधिकारिक भाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? डी है अंग्रेजी। किससे संबंधित एकमात्र उदाहरण है जब भारत के राष्ट्रपति ने अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग किया था? किसमें किया है वीटो का प्रयोग? भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक में राष्ट्रपति ने वीटो शक्ति का प्रयोग किया है, ऑप्शन नंबर बी है। अगला है खाशाबा दादा जाधव निम्नलिखित में से ओलंपिक पदक जीतने वाले भारतीय बने थे। नाम कभी सुना है इनका आपने? खाशाबा दादा साहेब जाधव।
कहाँ से ले आते हैं? हम्म, जीता है ठीक है, लेकिन अब क्वेश्चन क्या है यही बता रहे हैं कि भारी मन से रिव्यू दे रहे हैं। इसमें ए एथलेटिक्स से है, फिर ऐसे ऐसे नाम ले दिए ला दिए हैं कि क्वेश्चन का क्या मतलब है। दादा साहेब जाधव एथलेटिक्स से हैं, डीप का क्वेश्चन है। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? यह है ए गोवा में है, ठीक है। किस भारतीय स्वतंत्रता संग्राम ने हिट्स फॉर सेल्फ कल्चर नामक पुस्तक लिखी थी? तो ये लिखी थी सी लाला हरदयाल ने लिखी थी। उस जलडमरू का नाम बताइए जो जावा समुद्र को, जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ता है, तो उसका नाम है सी सुंडा जल जलडमरू, सी सुंडा जलडमरू। ऋषि मनु के अनुसार पुरानी पवित्र नदियों सरस्वती और दृषदती के बीच के भूभाग के नाम को जाना जाता था ब्रह्मावर्त के नाम से, ब्रह्मावर्त, डी ऑप्शन। अगला है गुजरात के छोटा उदयपुर क्षेत्र में आमतौर पर पिथौरा को प्रसाद के रूप में केवल पुरुषों द्वारा बनाए गए भित्ति चित्र अर्पण किए जाते हैं। यह पिथौरा का क्या अर्थ है? पिथौरा का अर्थ है यहाँ पर डी अग्नि के देवता, अन्न के देवता, सॉरी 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 अन्न के देवता हैं, अग्नि नहीं अन्न के देवता। पिथौरा होते हैं प्रसाद के रूप में, है ना, प्रसाद के रूप में, तो वो प्रसाद है, भोजन संबंधित है, अन्न, ए है ऑप्शन। चलिए अब पैसे जिसमें दिया हुआ हिंदी का गद्यांश, इसका देख लेते हैं। आज किसी व्यक्ति को सबसे अलग एक टापू की तरह जीना संभव नहीं रह गया। भारत के विभिन्न पंथों और विभिन्न मत मतांतरों के साथ लोग रह रहे हैं। अब आंसर देखते हैं, इस पर किया भी होगा आपने। आध्यात्मिक सर्ग शब्द में क्रमशः उपसर्ग, पैसे इसका नहीं पढ़ेंगे, उपसर्ग मूल शब्द और प्रत्यय है डी, ये है। आध्यात्मिक का हो जाएगा अधि प्लस आत्म प्लस इक, डी ऑप्शन। स्वामी विवेकानंद इस बात को समझते हैं और अपने विचारों में अपने समय से बहुत आगे थे। इस वाक्य का क्या किस प्रकार का है? और है ना, और आया है, कैसा होगा? ये होगा आपका संयुक्त वाक्य, सरल है तो। गद्यांश के अनुसार धर्म संप्रदाय के विषय में विवेकानंद के विचार था कि क्या विचार था? ए सभी धर्म समान है, तो पैसेज जो आया था गद्यांश सरल है, ठीक है। हमारे धार्मिक और आध्यात्मिक विकास के लिए क्या प्राणघातक होगा? प्राणघातक क्या होगा? डी भारत जैसे एक धर्म का पालन जो है वो भारत में प्राणघातक बताया गया। मानवता कब खिल उठती है? जब पिछड़ों को सहारा दिया जाता है, ठीक है, तब मानवता खिल उठती है।
बिल्कुल अंतिम लाइनों में भी दिया भी हुआ है, जब पिछड़ों को सहारा दिया जाता है तो मानवता खिल उठती है। इसमें फर्स्ट किसी ने लगाया है, किसी के ये गलत है, एक साथ मान नहीं है। जब पिछड़ों को सहारा, अंतिम लाइनों में है ये साथ, जब पिछड़ों को सहारा सहारा दिया जाता है, देखेंगे आप, तो मानवता खिल उठती है। अगला देखें, अगला फिर एक हिंदी का दिया है गद्यांश, इसके प्रश्नों के उत्तर देना है। भाग्य को कौन लोग देश दोष देते रहते हैं? भाग्य को कौन दोष देते हैं? जो प्रयत्न के अभाव में फल न मिलने के कारण बचाव का खोज करते हैं। ये तो मोटिवेशनल है पैसेज, ठीक है। भाग्य कर्म के विषय में बताया गया है, कर्म के महत्व को। परिश्रम शब्द में कौन सा व्याकरणिक इकाई है? प्रेरणा दे, प्रेरणा देता है, इसलिए कह रहे हैं मोटिवेशनल है। जब हम अपना चिंतन केवल भाग्यवाद के आधार पर मानकर करते हैं तब क्या होता है? तो सी, हम लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अपेक्षित प्राप्त नहीं करते और असफल हो जाते हैं क्योंकि हम भाग्य में विश्वास करते हैं। जीवन में भाग्य का फल किसको मिलता है? भाग्य का फल जो परिश्रम की चाबी के साथ भाग्य की चाबी मिलाकर सफलता का ताला खोलने का प्रयास करते हैं उसको मिलता है परिश्रम का फल। सी ऑप्शन सरल है। गद्यांश में कायर किसको माना गया है? किसको कौन कायर है? जो अपेक्षित परिश्रम से डरकर भाग। बहुत सरल पैसेज था आपका। चलिए डीआई के हम आपको क्वेश्चन बता देते हैं, केवल आंसर आंसर बताएंगे। चलिए देखिए, निम्नलिखित ग्राफ में विभिन्न लोगों द्वारा कार्य की पूरा करने में लगने वाला समय को दर्शाता है। पहले का इसमें हो जाएगा अस्सी बटे ट्वेंटी नाइन सी होगा ऑप्शन सी, ठीक है, मेरा मैच कर लीजिएगा। कौन सा कार्य समूह कार्य को पूरा करने में न्यूनतम समय लेता है? वो लेता है चमन और Ramesh, D option. Sneha class और सेना क्लास से दुगनी कुशल है, वे दोनों मिलकर उतना ही काम करते हैं जितने समय में चमन और अक्षय मिलकर करते हैं। कैलाश व्यक्तिगत रूप से कार्य में कितने समय पूरा कर सकता है? यह है आपका बीस दिन में, बी नंबर बीस लगाया तो आपका सही है। अगला है, चमन और अक्षय ने संयुक्त रूप से काम शुरू किया, ठीक है। मिहिर का हिस्सा कितना है? मिहिर का हिस्सा इसमें पूछा गया है, तो मिहिर का हिस्सा है सात सौ पचास रुपये, ये सात सौ पचास आएगा इसमें आंसर बी। पाँच दिनों का काम करने के बाद राकेश ने अच्छे से जुड़ जाता है, तो अच्छा अकेले उस काम को पूरा कब कर सकता है? पंद्रह दिनों में। ऑप्शन आएगा सी, सी आएगा पंद्रह दिन। एक और फिगर वाला देख लेते हैं।
दिया गया ग्राफ विभिन्न स्तरों पर भारत, अफगानिस्तान और नेपाल के लोगों की नौकरियों का प्रतिशत दर्शाता है। चलिए मैच कर लीजिए। इसमें है यदि वर्ष अठारह उन्नीस इक्कीस में नौकरी करने वाले कुछ का अनुपात तीन अनुपात दो तीन अनुपात पाँच है तो इक्कीस में खाड़ी कुल भारतीय चार हज़ार चार सौ हैं तो नेपाल में कुल लोग का पता लगाना था। इसमें इसमें आएगा आपका जो होगा आपका बी ऑप्शन आएगा, सोलह सौ अस्सी है आंसर है। अगला है यदि 2018 में 2022 तक सभी दिए गए वर्षों में कुल व्यक्तियों का अनुपात इतना है और 2018 में तक सभी कुल भारतीयों का अनुपात ज्ञात करना था। आंसर आंसर बता देते हैं आपको, इसमें सी आएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे यदि 2019 में खाड़ी गल्फ में कुल भारतीयों की संख्या तो संबंधित वर्षों में खाड़ी गल्फ में नेपाल के लोगों की संख्या अनुपात ज्ञात कीजिए। इसमें हम आपको बताएंगे इसका ए नंबर ऑप्शन एक अनुपात पाँच है, ठीक है। प्रश्न भी नहीं पढ़ रहा, हम आपसे बता देना है पूरा पूरा, एक अनुपात पाँच है। डी आई के क्वेश्चन है, देख लीजिए, अब सारा आंसर मैच कर लीजिए। यदि 2020 में कुल 2021 में कुल ने, नेपाल लोगों के तीन गुना है और वर्ष 2020 में कुल भारतीय पाँच हज़ार सात सौ पचहत्तर हैं, तो ज्ञात करो कि वर्ष 2020 में कुल भारतीय 2021 में कुल नेपाल लोगों से कितने प्रतिशत अधिक हैं। नाइन्थ का हो जाएगा आपका बी नंबर, पाँच प्रतिशत अधिक है, बी पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट है आपका यदि वर्ष 2018 में अफगानिस्तान में कुल लोगों की संख्या 2340 है तो 2018 और उन्नीस में मिलाकर खाड़ी गल्फ में व्यक्तियों की कुल संख्या ज्ञात करनी है, जिसमें होगा आपका डी, ठीक है, बीस हज़ार आठ सौ, बीस हज़ार आठ सौ है राइट आंसर। चलिए डी आई के क्वेश्चन देखते हैं। डेटा को पढ़ना है और इसी आधार पर उत्तर देना। दुकानदार के ग्राहक को दो शर्ट, तीन चश्मे और दो पैंट, एक किताब बेची, अनुपातिक औसत लाभ कितना है? आंसर लाभ हो जाएगा उसका एक, ए नंबर आया है आपका साठ पॉइंट बारह हो जाएगा, ठीक है। और स्नेहा ने एक शर्ट, दो बैग, एक पैंट खरीदा, ठीक, तो दुकानदार को अनुमानित कुल लाभ कितना है? इसमें हो जाएगा आपका सिक्सटी फाइव पॉइंट नाइन, ये ये हो जाएगा। चश्मे का अंकित मूल्य पुस्तक के अंकित मूल्य से लगभग कितना अधिक है? तो यह हो जाएगा fifty six point five nine, A number option, ये ये ए नंबर ऑप्शन। अगली है अंगूठी का लागत मूल्य शर्ट के लागत मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है और दुकानदार पैंतीस प्रतिशत छूट देकर पच्चीस प्रतिशत अधिक करना चाहता तो अंकित मूल्य क्या होगा? अंकित मूल्य होगा आठ सौ, क्या होगा? सी नंबर आठ सौ।
अगला है दुकानदारों द्वारा बेचे गए चश्मे और किताब पर छूट का का अनुपात, प्रतिशत का अनुपात क्या है? यह आपका डी है, ठीक है, नाइन्टी वन पॉइंट इक्यानवे अनुपात सत्तावन, ये है आपका आंसर। नेक्स्ट फिगर और देखते हैं। तालिका चार्ट पर आधारित है। ट्रेडिंग कंपनी पंद्रह सोलह में से 2020-21 तक उसके चार उत्पाद पी क्यू आर एस पर विज्ञापन व्यय करोड़ों को दर्शाता है। लाभ बराबर होता है बिक्री माइनस विज्ञापन व्यय। हम्म, तो इसमें देख लेते हैं चार क्वेश्चन। किस वर्ष में उत्पाद क्यू का लाभ सबसे अधिक है यदि उसकी बिक्री हर साल कुल बिक्री का बीस परसेंट है? एक हो जाएगा 2020 और 21 में, ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, यदि वर्ष 2016-17 में सभी उत्पादों के लिए विज्ञापन व्यय आधा हो जाता है, बीस इक्कीस में दुगना हो जाता है, तो अन्य वर्षों के लिए यह समान रहता है। किस वर्ष के दौरान सब लाभ सबसे अधिक है? यह है बी ऑप्शन आपका 2018 और 19 में। दिए गए वर्षों में एस का उत्पादन व्यय पी क्यू पी और आर के मिलाकर विज्ञापन व्यय के प्रतिशत के रूप में किस वर्ष में सबसे कम है? आपका सी हो जाएगा ऑप्शन 2020 और 21 में। इसी तरह वर्ष 2020-21 के उत्पादों में पी क्यू आर एस की बिक्री का अनुपात दो पाँच एक दो है तो एस का लाभ उसी वर्ष क्यू के लाभ का प्रतिशत कितना है? तो डी हो जाएगा अड़तीस पॉइंट तैंतीस। दो हज़ार इक्कीस बाईस के कंपनी की बिक्री तीस प्रतिशत घट गई। इक्कीस बाईस के लिए कुल विज्ञापन खर्च उसी दर से बढ़े जिस दर से उन्नीस बीस से बीस इक्कीस तक कुल विज्ञापन खर्च बढ़े। इक्कीस बीस और बाईस के लिए अनुमानित लाभ कितना होगा? ये है आपका बीस, बी नंबर ऑप्शन। ठीक है, चलिए विद्यार्थियों, ये तो आपके रहे डीआई के क्वेश्चन और कुल मिला के कुल क्वेश्चन हमने आपको आंसर बताए। शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। अट्ठाईस तारीख की सेकेंड मीटिंग के लिए हमने आपको सारे आंसर बता दिए हैं। कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं डाउट वाले, वो हम आपको नेक्स्ट सेशन में कवर कर देंगे इसके डिटेल स्टडी करके। और साथ ही विद्यार्थियों, हम आर ओ और ए आर ओ के क्लासेस हमारे चैनल पर स्टार्ट हो रही हैं। आपको स्पेशलिस्ट टीचर पढ़ाएंगे Hindi, GK, current affair. Channel से जुड़े रहिए, बिल्कुल निश्चित लाभ होगा। और जो वीडियो हम आपको दे रहे हैं उनको देखिए, आपको आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। साथ में अपने सुझाव देते रहिए, सजेशन देते रहिए, कमेंट करते रहिए और अधिक से अधिक शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे, नमस्कार।